तो हीट को एक जगह से दूसरी जगह भेजना है तो भेजने के तरीके कितने हैं, तो डिपेंड करता है कि हीट हम भेज किससे रहे हैं। तो सबसे पहला तो आता है Conduction. हीट ट्रांसफर के तीन तरीके होते हैं, उसमें फर्स्ट जो तरीका है that is conduction. Conduction मतलब हीट को एक जगह से दूसरी जगह हम भेजेंगे। अगर कोई मेटल हम ले लें, जरा एग्जाम्पल के तौर पे समझिएगा, हमने कोई मेटल का एक रॉड ले लिया और हमने इस मेटल रॉड को एक तरफ से हीट दी, इसको गर्म किया, कोई फ्यूल लगा, कोई जो है यहाँ पर फ्लेम लगा दी और फ्लेम से गर्म किया, और हमने यहाँ पर अलग अलग थर्मामीटर्स फिट कर दिए यहाँ रास्ते में, तो आप देखेंगे थर्मामीटर धीरे धीरे रीडिंग लेना शुरू कर देंगे। इसका मतलब हीट यहाँ से यहाँ जा रही है, क्योंकि किसी बॉडी की हॉटनेस को कौन मेजर करता है? थर्मामीटर। तो यानी कि क्या हमने जब इस एंड को हीट दिया था तो ये वाला एंड यहाँ पर आया, कहाँ आ गया ये एंड, खिसक के यहाँ आ गया, वो तो वहीं पे रहा ना। यानी कि यानी कि जिस Conduction में जो मैटर्स होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, वो अपनी जगह ट्रांसफ़र नहीं होते, चेंज नहीं करते हैं, वो केवल एनर्जी को अपने नेबरिंग पार्टिकल को ट्रांसफ़र करते हैं। तो this type of heat transfer is known as a conduction. यानी हम क्या कह सकते हैं कि Conduction में लिखना चाहो तो लिख लीजिएगा कि the process of heat transmission, the process of heat transmission in which the particles of the body, the particles of the body do not leave their position, do not leave their position is called conduction, is called conduction. अब बिना किसी, बिना अपनी पोजीशन को चेंज किए हीट को ट्रांसफ़र कैसे किया होगा? तो मॉलिक्यूलर थ्योरी से अगर हम समझने की कोशिश करें तो भाई सभी जो बॉडीज़ होती हैं वो मॉलिक्यूल से मिलकर बनी होती हैं। मॉलिक्यूल अपने मीन पोजीशन से इधर उधर वाइब्रेट किया करते हैं नॉर्मल पोजीशन में भी, लेकिन वो वाइब्रेट उतनी जगह में करते हैं जितनी जगह में उनका प्लॉट होता है, जितनी जगह उनको अलॉट होती है।
दूसरे मॉलिक्यूल की रेंज में वो नहीं जाते। लेकिन जब हम उसको हीट दे देते हैं, हीट देने का मतलब मैंने उनको क्या दे दिया, एनर्जी दे दी। जब एनर्जी दे देते हैं तो वो क्या करते हैं कि वो चाहते हैं कि अब ज़्यादा स्पेस उनको चाहिए, ठीक है, अब उनको बड़ा फ्लैट बनवाना है, पैसा आ गया ना, बड़ा फ्लैट बनवाना है, बेड दस फीट का बेड उसमें लेटेंगे नहीं दौड़ेंगे, तो उसके लिए ज़्यादा प्लॉट बड़ा ज़रूरत पड़ेगी ना, तो ज़्यादा जगह उनको चाहिए वाइब्रेट करने के लिए। लेकिन बगल वाला जो मॉलिक्यूल है वो तो बगल में गड़बड़ कर रहा है, तो ये ज़्यादा वाइब्रेट करते हैं और बगल वाले मॉलिक्यूल से टक्कर मारते हैं और अपनी एनर्जी को उसको ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है, कि भाई लो थोड़ा तुम भी ले लो और तुम भी प्लॉट में थोड़ा मकान बनवाओ, थोड़ा छोटा बनवाना लेकिन बनवा सकते हो। तो वो उसको देता है, फिर ये अपने नेबरिंग को इस प्रकार से हीट लगातार आगे बढ़ती रहती है। लेकिन ये मॉलिक्यूल अपनी जगह को चेंज नहीं करता, उसके वाइब्रेशन पर जाते हैं और एनर्जी को ट्रांसफ़र करता है। तो this is the way to transfer the heat. दूसरा होता है Convection, यानी ये किस में होता है, ये आपका सॉलिड्स में होता है, जो Conduction होता है वो सॉलिड्स में होता है। दूसरा होता है Convection. Convection में क्या होता है जरा देखिए ध्यान से। जैसे आपने कोई भी एक, एक कोई बर्तन लिया और उसको गैस पे चढ़ा दिया और यहाँ पर आपने कोई फ्लेम इसमें लगा दी, इस प्रकार से इसको जलाया और यहाँ पर लिक्विड भरा हुआ है, ये लिक्विड भरा हुआ है। तो आप देखते अगर ध्यान से उसको देखें तो सबसे पहले नीचे वाला जो पार्टिकल होगा वो हीट ले लेगा, सबसे पहले उसको हीट मिलेगी और हीट लेकर के वो अपनी जगह को छोड़ करके ऊपर आ जाएगा, ऐसे ऊपर आएगा और जैसे ऊपर आएगा नीचे स्पेस खाली हो जाएगा और उस स्पेस को भरने के लिए ऊपर से दूसरा मॉलिक्यूल नीचे जाएगा, मतलब इसके जस्ट ऊपर से जा सकता है या बिल्कुल ऊपर से जा सकता है और उसको हीट मिलेगी वो ही ऊपर जाएगा। तो क्या आप देखते हैं कि नीचे वाला जो मॉलिक्यूल है वो हीट लेता है, अपनी जगह छोड़ देता है, नीचे स्पेस हो जाता है, ऊपर का मॉलिक्यूल नीचे आता है, हीट लेता है, ऊपर जाता है। इस प्रकार से आप देखें ऐसे ऐसे पानी खौलना शुरू हो जाता है। तो खौलने का मतलब क्या होता है, हीट लिया, अपनी जगह छोड़ी, ऊपर गया, ऊपर के मॉलिक्यूल नीचे आए। तो यानी कि ये कैसा फ्लो ऑफ हीट हो रहा है, इसमें मॉलिक्यूल हीट लेकर के अपनी स्पेस को छोड़ देते हैं और इस प्रकार से हीट को ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। यानी एक तरीके से और छब्बीस जनवरी के जो लड्डू मिलते हैं वो एक लड्डू लिया, अपनी जगह से खिसक गए, उस जगह पे दूसरा लड़का आ गया, उसने लड्डू लिया। बट क्या बढ़ते नहीं तुम्हारे स्कूल में? अरे कुछ तो बढ़ता होगा। नहीं इस बार नहीं हुआ, हर साल तो होता होगा। तो, तो अच्छी बात है। तो लिखिएगा the process of heat transmission, convection की बात कर रहा हूं, the process of heat transmission in which the particles of the fluid, fluid का मतलब लिक्विड कोई भी हो सकता है, particles of the fluid leave their place, leave their place, leave their place and con-, and conduct the heat, and conduct the heat, या and transfer the heat कहिए, as a transfer the heat is called convection, is called convection. नहीं, Conduction मेटल जिस बर्तन में भरा उसमें हो रहा है, जिस बर्तन में हमने भरा है उसमें हो रहा है, लेकिन जो लिक्विड है वो अपनी जगह को छोड़ रहा है, अपने प्लेस को छोड़ रहा है, हीट लेकर के हट जाता है और अपनी जगह पे दूसरे को आने देता है। तो ये भी एक प्रकार से, ये नीचे से मिल रही ना, फ्लेम से हम हीट दे रहे हैं, नहीं जो हीट मिल रही लिक्विड को वो तो हम नीचे से गर्म कर रहे हैं, वो तो Conduction के जरिए वो बर्तन दे रहा है। ये प्रोसेस तो हीट ये फ्लेम दे रही है, लेकिन वो बर्तन Conduction के जरिए गर्म हो रहा है। अब देखो, देखा होगा पूरा बर्तन गर्म हो जाता है, वो तो Conduction के जरिए होता है, लेकिन बर्तन से जो हीट उसके अंदर आई है वो Convection, मतलब जो, जो लिक्विड गर्म हो रहा है वो Convection के जरिए गर्म हो रहा है, ठीक है। और खास बात ये इसमें मॉलिक्यूल हीट लेकर के ऊपर की ओर जाता है, होता नहीं जैसे किसी का पैसा हो जाता है, कहते हैं आजकल बहुत उड़ रहे हैं, हैं आजकल बहुत गर्मी आई है, तो मतलब क्या होता है उड़ रहे हैं मतलब क्या होता है, गर्मी आई मतलब क्या होता है, हीट आ गई तो गर्मी आई, गर्मी आई तो बॉडी हमेशा ऊपर की तरफ जाती है, ये नेचर का नियम है। जैसे अगर एक आप एक जो है एक टेस्ट ट्यूब ले लीजिएगा कांच की, और कांच की टेस्ट ट्यूब में आप यहाँ तक लिक्विड भर लीजिएगा, ये लिक्विड भरा हुआ, ये ना कहना ऐसा लिक्विड नहीं होता है, और यहाँ पर एक बर्फ का टुकड़ा डाल दीजिए, इसके नीचे एक बर्फ का टुकड़ा डाल दीजिए और इसको यहाँ पर गर्म करना शुरू करिए, यहाँ से यहाँ पर एक कैंडल लगा दो और यहाँ पे इसको हीट करो, तो आप देखेंगे कि यहाँ का जो, जो लिक्विड होगा वो गर्म होने लगेगा, ऊपर की तरफ जाएगा, लेकिन नीचे वाला बर्फ का टुकड़ा पिघलेगा नहीं, वो ऐसे ही बना रहेगा। हाँ ये लेकिन एक, चलिए आप ट्राई तो करेंगे, लेकिन ये हो सकता है कि जो आपने ये, ये जो ट्यूब ली है ना, ये कंडक्ट अगर करेगी इलेक्ट्रिसिटी तो इस, सॉरी हीट करेगी तो ये तो पूरी गर्म हो सकती है ना, वो दे दे अलग की बात, लेकिन लिक्विड जो गर्म हो रहा है वो ऊपर की तरफ ही जाएगा। तो ये प्रोसेस Convection कहलाता है। तीसरा, सन से जो लाइट हमको मिलती है, लाइट के साथ साथ हीट भी मिलती है, आप जानते हैं आजकल तो बड़ी अच्छी हीट उसकी लग रही है जाड़े में। तो ये आपका जो है वो radiation है, मतलब radiation में हीट को चलने के लिए मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो तीसरा प्रोसेस है radiation.
तो नाम से लग रहा है कि radiation में जो हीट होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में चलती है और इसको मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो लिख लीजिएगा, heat also transfers in the form of, heat also transferred in the form of electromagnetic wave, electromagnetic wave from a hot body, from a hot body called radiation, called radiation. It does not, it does not require any medium, it does not require any medium. अब जैसे सन से हमारे पास भाई लाइट आती है, हीट भी आती है, तो आप कह सकते हैं कि भाई हमारे चारों ओर एक एटमॉस्फेयर है, वो मीडियम है। लेकिन अगर एटमॉस्फेयर ना भी होता, भाई बहुत सारा रास्ता उसके बीच का है जहाँ वैक्यूम है, लेकिन तब भी वहाँ से हीट आती है, यानी विदाउट मीडियम में जाती है। और अगर मीडियम में जाती भी है तो मीडियम गर्म नहीं होता, मीडियम वैसे ही बना रहेगा, ठीक है। तो मीडियम की बात मैं कर रहा हूँ, मैं मीडियम पार्ट के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। अब आप कहेंगे साहब गर्मी तो होती है, हवा गर्म गर्म लगती है हमको, तो हवा गर्म हो गई, इसका मतलब वो तो मीडियम पार्टिकल है। मैं मीडियम की बात कर रहा हूँ, मीडियम मतलब वैक्यूम, वो गर्म नहीं होता है, ठीक है। तो जैसे आप हीटर गर्म करते हैं, हीटर से दूर आप बैठे हुए हैं, तो हीटर से जो लाइट आती है तो ऐसा तो है नहीं कि हीटर लगाया उसे पकड़ लिया ऐसे ही, वो रॉड आप तो पकड़ते नहीं, तो उससे क्या होता है, radiation के जरिए आपको हीट मिलती है। तो ये आपका इस प्रकार से टेम्परेचर होता है, द हीट ट्रांसफ़र होती है। अब हम बात कर रहे हैं, लिखिए conduction of heat in a metal rod. किसी मेटल रॉड में किस प्रकार से हीट जाती है उसके बारे में बात कर रहे हैं। मतलब Conduction के बारे में हम बात कर रहे हैं मेन, और मेन Conduction के बारे में ही यहाँ बात करनी है आज। Conduction of heat in metal rod, जरा समझने की कोशिश करिएगा। हमने एक एक्सपेरिमेंट किया, हमने क्या किया, एक मेटल रॉड लिया ऐसे, अब किसी भी मेटल का हो सकता है, ये मेटल रॉड लिया और हम मेटल रॉड को एक कॉर्नर से गर्म करना शुरू करेंगे। देखिए पूरी रॉड को हम हीट में नहीं रखेंगे, ये ध्यान रखिएगा।
क्यों? पूरी रॉड को अगर हीट में रखेंगे, ज़रा समझिएगा, आपने पूरी रॉड उठाई और बड़ा सा उसमें आग जलाई, उसमें पूरी रॉड रख दी, तो आप रॉड का हर एक पार्ट हीट उसको मिल रही है, डायरेक्ट जो हीट से मिल रही है ना आग से, तो आप क्या कहेंगे किसने किसको ट्रांसफ़र किया? भाई अगर मैं पूरी रॉड को ही उस पर गैस पे रख दूंगा, गैस का बर्नर बड़ा सा जलाऊंगा, वो, वो क्या बनाते हैं लोग दुकान पे, वो एक बड़ा सा जो ऐसे फैला के उसमें बना के ऐसे ऐसे बनाते हैं, क्या कहते हैं उसको, अरे वो जब बर्गर एक होता है, अच्छा तुमको कुछ नहीं पता है, चलिए ये अब हम क्या करेंगे, इसको एक कॉर्नर से गर्म करते हैं, क्या समझिएगा हमने क्या किया, इसमें पहले तो बीच बीच में थर्मामीटर लगा दिए, यहाँ पर हमने यहाँ पर थर्मामीटर लगा दिया। अब थर्मामीटर हमने ऐसे नहीं होता है, हमने ऐसे लगा दिए, अब बनाना उसमें थर्मामीटर हमको नहीं बनाना, ये थर्मामीटर लगा हुआ है। अब ये नहीं कहना ऐसा नहीं होता, हम जानते हैं ऐसा नहीं होता, जैसा भी होता है, हमसे क्या मतलब कैसा होता है। हमने यहाँ बीच में बहुत दो, दो तीन चार थर्मामीटर खोस दिए इसमें, ठीक है। देखो यहाँ से हीट देना हमने शुरू किया, हीट को हमने क्यों माना जरा समझिएगा। जब मैंने इसको गर्म करना शुरू किया, जरा पहले समझ लीजिए, तो यहाँ देखा इसका टेम्परेचर टेन हो गया, मैं मान लेता हूँ, आगे देखा इसका नाइन हो गया, इसका एट हो गया, इसका सेवन हो गया, तो यानी कि थर्मामीटर ने थोड़ा रीडिंग देना शुरू कर दिया। तो मुझे मालूम है टेम्परेचर क्या मेजर करता है, वो हॉटनेस और कोल्डनेस ऑफ बॉडी करता है। इसका मतलब वो बता रहा है कि ये वाली रॉड गर्म हो रही है। गर्म कहाँ से हो रही है, यानी कि हम हीट दे रहे हैं यहाँ से। थोड़ी देर बाद हमने देखा कि इसका टेन था, इसका इलेवन हो गया, इसका टेन हो गया, इसका नाइन हो गया, इसका एट हो गया, फिर इसका ट्वेल्व हो गया, इसका मतलब ये जिधर से हीट दे रहे हैं उधर टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा है, तो जैसे जैसे दूर जा रहे थे वैसे वैसे टेम्परेचर डाउन हो रहा है, लेकिन अभी टेम्परेचर चेंज हो रहा है, तो हम कहेंगे ये रॉड की वेरिएबल स्टेट है, रॉड की वेरिएबल स्टेट है, यानी जिसमें टेम्परेचर उसका लगातार चेंज होता रहता है, ठीक है। तो लिखिएगा वेरिएबल स्टेट, इसमें first heading conduction of rod में फर्स्ट हेडिंग डालिए वेरिएबल स्टेट। ये हमने एक्सपेरिमेंट किया, ऐसा होता है, ठीक है, ये होता है इसलिए हम ऐसा कह रहे हैं। तो लिखिएगा this state of rod, sorry the state of rod, this ना लिखिए, the state of rod in which, in which the temperature of each cross section, in which the temperature of each cross section of the rod, each cross section of the rod is increasing with time, in is increasing with time, is called variable state, is called variable state. इसको हम वेरिएबल स्टेट कहते हैं। वेरिएबल वर्ड आप जानते हैं, जो चीज़ चेंज होती है, ये वर्ड आप जानते हैं। अब जरा समझिए, इसके बाद हमने हीट देना शुरू जारी रखा, हीट जितनी देर है उतनी हम बात कर रहे हैं। अब हमने देखा एक समय आया इसका टेम्परेचर 50 हो गया, इसका 40 हो गया, इसका 30 हो गया, इसका 20 हो गया। अब इसके बाद हम हीट लगातार देते जा रहे हैं लेकिन इसका टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है। तो हमने कहा इसका मतलब ये हुआ कि रॉड, अच्छा टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है लेकिन ये 50 लगातार बना हुआ है, ये 40 बना हुआ है, 30 बना हुआ है, 20 बना हुआ है, लेकिन टेम्परेचर नहीं चेंज हो रहा है, एक फिक्स टेम्परेचर है। यानी हीट लगातार देने के बाद भी इसका मतलब ये हुआ कि रॉड जितनी हीट हम दे रहे हैं वो बाहर निकाल देती है। अब इसके बाद वो गर्म नहीं होगी, मतलब हीट लेगी नहीं, वो बाहर ट्रांसफर कर देगी। तो ये इसकी स्टेडी स्टेट हो जाएगी। दूसरी स्टेट इसकी आएगी स्टेडी स्टेट, यानी कि ये वो स्टेट होती है कि जिसमें कि टेम्परेचर ऑफ द रॉड जो है वो हर क्रॉस सेक्शन का फिक्स हो जाता है, हर क्रॉस सेक्शन का फिक्स होता है, समझिएगा। मतलब ये 50 है तो इसका मतलब ये नहीं कि पूरी रॉड 50 हो जाएगी ना, जैसे जैसे हम इस वाले एंड से दूर की तरफ जाएंगे वैसे वैसे उसका टेम्परेचर डाउन होता जाएगा। तो लिखिएगा the state of rod in which the temperature of each cross section, in which the temperature of each cross section of rod becomes constant. Constant का मतलब ये नहीं है कि पूरी रॉड सेम हीट पे होगी, सेम टेम्परेचर पे होगी, टेम्परेचर अलग अलग होंगे। द रॉड, क्या लिखा, the temperature of each cross section of the rod becomes constant called steady state. Steady state यानी कि स्टेडी स्टेट का मतलब ये नहीं है कि पूरी रॉड कांस्टेंट टेम्परेचर पे है, हर एक क्रॉस सेक्शन कांस्टेंट टेम्परेचर पे। जरा समझिएगा, यानी इस क्रॉस सेक्शन का पूरा टेम्परेचर 50 है, इस क्रॉस सेक्शन का 40 है, इस क्रॉस सेक्शन का 30 है, लेकिन ये लगातार 50 बना रहेगा। अब आपने कहा ये कैसे प्रूफ हो रहा है कि हीट आप दे रहे हो भाई, हमने कहा हीट देना बंद कर दिया। अरे भाई हीट देना अगर बंद कर देंगे तो टेम्परेचर डाउन नहीं हो जाएगा इसका। दूसरा तरीका देखिए, दूसरा तरीका देखिए, हमने, हम हीट दे रहे हैं, कैसे प्रूफ हो रहा है? आप कह रहे हो कि आप हीट लगातार दे रहे हो, टेम्परेचर राइज हो जो है नहीं हो रहा है, तो हम तो कह रहे हैं आप हीट दे ही नहीं रहे हो, आपने हीट उतनी दी कि 50, 40, 30, 20 हो गया, फिर हीट देना आपने बंद कर दिया, जबरदस्ती फ्लेम जलाए हो। तो देखिए हमने क्या किया, हमने इस रॉड को एक, एक बॉक्स में ऐसे ऐसे एम्बेडेड कर दिया, घुसेड़ दिया अंदर, और इस बॉक्स में हमने बर्फ भर दी थी।
नहीं समझे? हमने बर्फ, आइस, इंग्लिश में आइस, हिंदी में बर्फ, उर्दू बर्फ नहीं तो खोपड़ी है, बर्फ भर दिया, नींद आ रही होगी, ऐसा कुछ है तो इसका ट्रीटमेंट कराइए। ड्राइनेस आ रही होगी, हाँ, तो इसको आप करिए, ज़रा समझिएगा, सावधान। हमने मान लिया आइस भर दी और आइस हमने मान लिया कि टेन के जी भरी हमने, ठीक है, पहले समझ लीजिए, बाद में लिखिएगा। आपके साथ एक दिक्कत ये आती है कि जब आपको कहते हम लिखवा देते, हम बैठते उन्हें लिख लिया, अरे <laughs> भाई टीचर क्या करता है, जैसे हम लोग क्लास में क्या करते हैं, लिसन सुनिए केवल, अभी नोट मत करना। तो क्यों कहते हैं नोट मत करना? दो कारण उसके होते हैं। एक तो कारण ये होता है कि आप नोट करोगे ध्यान से देखोगे नहीं। दूसरा कारण जब हम लिख लेंगे ना तो हम थोड़ी देर बैठ जाएंगे, आप लिखोगे थोड़ा बैठ लेंगे, तो दो कारण होते हैं। नहीं, नहीं, आप लिख भी सकते हैं, समझ लीजिएगा। अब हमने नहीं, अच्छी बात है, समझ, पहले समझ लीजिएगा। हम ये बताना चाहते हैं कि जब मैंने स्टीडी स्टेट बताया है इसके बाद भी मैं हीट दे रहा हूं, ये मैं बताना चाहता हूं। जरा देखिए ध्यान से, जब हमने इसको हीट दिया ये बर्फ पिघलना शुरू हो जाएगी, मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब समझिए, आधा किलो बर्फ मेल्ट हो गई, आइस मेल्ट हो गई, एक किलो मेल्ट हो गई, इसका टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। अब ये फिफ्टी, फोर्टी, थर्टी, ट्वेंटी हो गया और हमने देखा कि सिक्स के जी जो है वो आइस मेल्ट हो चुकी है और इसका टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया। अब आपने कहा भाई आप बता रहे हो टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया, मतलब हीट आपने दिया लेकिन टेम्परेचर नहीं बढ़ा, यानी कि हीट पूरी बाहर चली गई, ये आप बता रहे हो। आपने कहा आप झूठ बोल रहे हो, आपने हीट ही नहीं दिया इसको। लेकिन हमने देखा कि थोड़ी देर बाद देखा कि आधा सिक्स पॉइंट फाइव के जी मेल्ट हो गई, सेवन के जी मेल्ट हो रही है, लगातार आइस मेल्ट हो रही है, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि हीट इसके अंदर से बहती हुई वहां गई है, तभी तो मेल्ट हो रही है। तो हीट तो इसमें है, हीट फ्लो हो रही है, लेकिन टेम्परेचर नहीं चेंज हो रहा है, यानी वो स्टेडी स्टेट है हीट फ्लो होने के बावजूद, और हीट बहते हुए गई है, इसलिए हमने इसकी यूनिट कैलोरी लिखी है। हीट की यूनिट क्या होती है? कैलोरी होती है। बहने वाली चीज़ को कैलोरी कहते हैं, क्योंकि हीट बहते हुए गई है, ये वाला एंड वहाँ नहीं गया है, ये, ये आपने इसको हीट दिया, ये वहाँ गया, बोले चाची हम, हम हीट लेके आए हैं, ये लो हीट, फिर लौट के यहाँ आया, ऐसा तो नहीं करता ना, ये हीट को बहाते हुए भेजता है, तो इसीलिए इसको हम कैलोरी इसकी यूनिट देते हैं। खैर उससे मतलब आपको नहीं है। तो समझ में आ गया स्टेडी स्टेट क्या होती है, मतलब हीट देने के बावजूद भी टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है।
अब रेट ऑफ Conduction कैसे हो रहा है, कैसे हीट को फ्लो करा रहा है, ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा मेटल यूज कर रहे हो, गुड कंडक्टर यूज कर रहे हो कि बैड कंडक्टर यूज कर रहे हो। आप जानते हैं कि सबसे बे-, बेस्ट कंडक्टर क्या है, गोल्ड है। आप गोल्ड को के रॉड को आप यूज करोगे भाई, गोल्ड का आप खाना बनाओगे उसके ऊपर तो बन चुका, ठीक है। तो आप चूंकि उसको यूज नहीं कर सकते हम गोल्ड का, उसे कम चलो सिल्वर का बना लो। तो अब हम लोग क्या करते हैं, हम तो एल्यूमिनियम से शुरू करते हैं, तो वो अच्छा कंडक्टर नहीं है। जैसे आपने कभी देखा होगा कि मम्मी ने चावल बनाया हो और भगोने में, भगोना कहते हैं ना हिंदी में, तुम्हारे वहाँ भगोना ही कहते होंगे, और चावल कभी-कभी नीचे जल जाता है। क्यों जल जाता है भाई? ऐसा तो नहीं मम्मी ने जला दिया उसमें। एक्चुअली जो भगोना हम लेके आए, जरा समझिएगा, ये भगोने का बेस है। अब गैस यहां से लेकर के यहां तक तो जलती नहीं, तो गैस की फ्लेम तो थोड़ी दूर में ऐसे जली, यहां तक जल रही है। तो ये अब, अब पता चला भगो यहां चावल भरा हुआ है, ठीक है। अब यहां का टेम्परेचर मान लिया 10 हुआ, तो यहां का वाटर ऊपर चला गया, क्योंकि वाटर कैसे राइज करता है, ऊपर राइज करता है ना। अब पता लगा यहां से लेकर के यहां तक तो वाटर ऊपर जा रहा है, लेकिन यहां वाला कैसे जाए भाई, यहां हीट पहुंचनी चाहिए ना। क्योंकि हमारा जो भगोना है जिसका बेस है वो कंडक्टिंग इतना अच्छा है नहीं। तो अब वो होता क्या है कि यहां का चावल तो पक गया और यहां पर चावल पका नहीं, हल्का गर्म हुआ पानी। तो मम्मी ने कहा अभी चावल नहीं पका और गर्म कर लेते हैं। तो गर्म करने में क्या हुआ कि यहां का जल गया, तब यहां जाके पका, तो इसलिए वो जल जाता है, क्योंकि वो भगोना पापा सही नहीं लेके आते ना, चावल हमने नहीं जलाया, वो भगोना गड़बड़ लेके आए हैं। तो अब, अब भगोना कैसा बनाया हमने, कॉपर का बना देते हैं, कॉपर लगा देते हैं नीचे, copper is a best conductor. तो होता क्या, जब हीट मिलती है तो कॉपर हीट को ऐसे चारों तरफ फैला देता है। तो कॉपर ने क्या किया, चारों तरफ फैला दिया, तो चारों तरफ हीट मिल जाती है। अब प्रॉब्लम यह है कि कॉपर में खाना बना नहीं सकते हम, क्योंकि कॉपर में अगर नमक डाल देते हो आप, जैसे आप चावल, आप सब्जी बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, तो वो रिएक्ट कर जाएगा। तो हम क्या करते हैं, भगोने का बेस कॉपर का बना देते हैं और ऊपर हल्की सी लेयर स्टील की चढ़ा देते हैं। तो कॉपर नीचे गर्म हो जाएगा, चारों तरफ गर्म होकर के वो स्टील को हीट दे देगा और चारों तरफ वहां पर हीट आ जाएगी और समान रूप से वो गर्म हो जाएगा और भगोना में चावल जलेंगे नहीं। ये कंसेप्ट होता है। तो इसकी जो कंडक्टिविटी होगी ये डिपेंड करती है इस बात पे कि आपने किस प्रकार का कंडक्टर यूज किया है, ठीक है। अब लिखिए coefficient of thermal conductivity, coefficient of thermal conductivity. देखिए जरा समझिएगा, हमने एक रॉड लिया, रॉड का क्रॉस सेक्शन कैसा भी हो सकता है, ठीक है। हमने एक रॉड लिया और ये हमने इस प्रकार से एक रॉड लिया, हमने जानबूझ के क्रॉस सेक्शन ऐसा लिया हुआ है, एक क्यूबाइडल शेप का रॉड था, इस प्रकार से, इस प्रकार से रॉड था, और हमने एक कॉर्नर से इसको हीट देना शुरू किया है। ये क्यू हीट हमने दे रहे हैं। जब हम इसको गर्म करें, और इसकी लेंथ हमने एल मान ली है, और ये इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है। जब आप गर्म करेंगे तो हीट इसको मिलेगी, ये हीट इसको देगा, इसको देगा, इसको देगा, यहाँ तक पहुँचेगी। और मैंने मान लिया कि स्टेडी स्टेट आ गई, मान लेते हैं स्टेडी स्टेट आ गई, और उस स्टेट में इस एंड का टेम्परेचर थीटा वन है और इस एंड का ही थीटा टू है। तो कह रहे टेम्परेचर को थीटा से डिनोट करते हैं। आपने फंडामेंटल क्वांटिटी पढ़ी होगी, तो फंडामेंटल यूनिट्स जब आपने पढ़ाई गई हैं तो उसमें कैल्विन के लिए थीटा का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। तो हमने थीटा डिनोट किया है। तो कह रहे हैं जो आपने हीट दिया है वो किस किस बात पर डिपेंड करती है। देखिए पहली चीज, द हीट गिवन, हीट कितनी आपने दी है, Q, depends upon following factors, इन इन बातों पर वो डिपेंड करती है। और फैक्टर्स का मतलब ना समझिएगा A square minus B square A plus B A minus B, नहीं मैंने बता दिया। देखिए पहली बात, ये जो हीट डिपेंड करती है कि उस कंडक्टर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है। ज्यादा एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा तो ज्यादा हीट देनी पड़ेगी, यानी क्यू प्रोपोर्शनेट ए, पहली बात, पहला इक्वेशन। दूसरी बात, जितनी ज्यादा हीट आप देंगे उतना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होगा, यानी Q proportionate theta one minus theta T depends upon the temperature difference of the ends. तीसरी बात, जितने, जितनी ज्यादा समय तक उसको देंगे हीट, यानी टी पर डिपेंड करता है, क्यू प्रोपोर्शनेट टाइम। और चौथी बात, Q proportionate one upon L. ये चार बातों पर ये डिपेंड करता है। एल बढ़ाओगे तो टेम्परेचर डिफरेंस कम हो जाएगा ना, जितना ज़्यादा आप करोगे, जितना ज़्यादा दूर जाते जाओगे टेम्परेचर डाउन होता जाएगा ना, तो आपको लगेगा आपने हीट कम दी है, जितना नज़दीक लाओगे उतना हीट ज़्यादा आपको फील होगी। ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये क्वेश्चन नंबर फोर है। अगर हम इन चारों इक्वेशंस को कंबाइन कर दें बाय इक्वेशन वन टू थ्री एंड फोर, तो हम कह सकते हैं Q proportionate A theta one minus theta two into T upon L. ये फॉर्मूला आया। जब Q is equal to करेंगे तो एक कांस्टेंट यहां पर आता है K A theta one minus theta two into T upon L. K is a constant, इसी को कहते हैं coefficientofthermal conductivity. K is constant और इसको कहते हैं called coefficientofthermal conductivity. Writing समझ में आ रही है? हाँ मुझे भी आ रही तो लग रहा है, हाँ ठीक ही लिख रहे हैं, वैसे तो कम कम आ रही है। नोट करिए। अब लिखिए definition of K. Definition of K, पहले के का फार्मूला बनाते हैं। इसमें हम जब कोई चीज़ की डेफिनेशन देते हैं तो सबको यूनिटी मान के मानते हैं, ठीक है। ज़रा इसको रिफिल कर लें फिर बात करते हैं। तो आगे से जब भी आप साढ़े सात बजे सर को एक कॉल कर दिया करिए, तो हम भी कर देते हैं, हमने तो हम फ्लाइट मोड में लगा लेते हैं तो इसलिए दिक्कत होती है। फिर भी हमने फिर कॉल किया था उनको, थोड़ा सा बिजी रहते हैं तो हो जाता है कभी कभी। उन्होंने बता रखा है हमको, तो हमने उनको बता रखा है कि हमने अर्णव को बता रखा है, देखिए ना क्या फ़ायदा बता रखा। देखिए अब हम बात करते हैं डेफिनेशन ऑफ की। डेफिनेशन ऑफ की जरा देखिए, या तो मैं के की वैल्यू निकाल दूं यहां पर, तो के की वैल्यू हम नहीं निकालते हैं। पहले हम मान लें कि अगर हम यहां पर ए को वन मान लें, वन मीटर स्क्वायर मान लें, अच्छा theta one minus theta two upon L, जरा समझिएगा ये एक विशेष क्वांटिटी होती है। अभी हमको पहले बताना चाहिए था लेकिन अब बाद में बताएंगे। Change in temperature with respect to length क्या कहते हैं? लेंथ के रेस्पेक्ट में कोई चीज़ चेंज होती है उसको क्या कहते हैं? हमने कई बार ये वर्ड यूज किया है, इसको कहते हैं temperature gradient. याद आया? हमने इसको कई जगह यूज किया है कि डिस्टेंस के साथ जब कोई चीज चेंज होती है तो उसको हम ग्रेडियंट कहते हैं। अगर वेलोसिटी चेंज होती है तो वेलोसिटी ग्रेडियंट, जो कि हमने बर्नौलीज थ्योरम में बताया था, तो इसको भी हमने वन मान लिया, वन, ठीक है। अच्छा, और टी को हमने मान लिया वन सेकेंड, एल को मान लिया, एल तो हमने यहाँ यूज ही कर लिया ना, तो then डिग्री सेंटीग्रेड पर मीटर लिख सकते हैं और कैल्विन पर मीटर भी लिख सकते हैं। हमने कहा था टेम्परेचर डिफरेंस में आप कैल्विन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो के की वैल्यू क्या आएगी, क्यू आ जाएगा। तो अगर मैं आपसे कहूं कि के की डेफिनेशन बताइए, तो आप कहेंगे एक्चुअल में के क्या है, CoefficientOfThermalConductivity is the heat given to any body of a unit area of cross section for 1 second when the temperature gradient is unity, कह सकते हैं। तो डेफिनेशन लिख लीजिएगा। सो देयरफॉर, नीचे लिखिए, therefore the coefficient of thermal conductivity, the coefficient of thermal conductivity of the material, देखो ये बॉडी की प्रॉपर्टी नहीं होती है, ये ध्यान रखिएगा, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। Of the material is defined as the amount of heat given, के बराबर क्यू है ना, amount of heat given that flows in unit time, that flows in unit time through unit area of cross section, through unit area of cross section under unit temperature gradient, under unit temperature gradient at the steady state, at the steady state. State कौन सी होनी चाहिए, स्टेडी स्टेट होनी चाहिए, मतलब टेम्परेचर चेंज ना हो रहा हो, एट स्टेडी स्टेट। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं भाई दोबारा फॉर्मूला लिख दे, क्यू बराबर K A theta one minus theta two upon L into T हमने कहा है। अगर मैं आपसे कहूं के की, के की यूनिट बताओ, यूनिट ऑफ के, जरा समझिएगा, ये इधर क्यू है, हम सबको शिफ्ट कर नहीं रहे, केवल यूनिट लिख रहे हैं। तो इस ये हीट की यूनिट क्या होगी, जूल, एल मल्टीप्लाई में आएगा तो एल की यूनिट मीटर हो जाएगी, अपान ए नीचे आएगा, मीटर स्क्वायर आएगा, ये डिग्री सेंटीग्रेड आएगा इंटू सेकेंड आएगा। एक मीटर से एक मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो joule per metre degree centigrade second इसकी यूनिट हो जाए, हो सकती है। जूल को आप कैलोरी भी कर सकते हैं, किलो कैलोरी भी लिख सकते हैं, लेकिन जो एसआई यूनिट होगी वो आपकी जूल यही होगी। हाँ, डिग्री सेंटीग्रेड को कैल्विन में कन्वर्ट मतलब लिखा जा सकता है, शर्त है टेम्परेचर डिफरेंस के केस में, टेम्परेचर डिफरेंस के केस में, टेम्परेचर केस में नहीं है। जहां पर डिफरेंस ऑफ टेम्परेचर होगा वहां डिग्री सेंटीग्रेड लिखो चाहे कैल्विन लिखो, दोनों चीज़ें सेम होती हैं, ठीक है।
नहीं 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 नहीं, अगर टेम्परेचर डिफरेंस है, मैं यूनिट, यूनिट की, हाँ, अगर, अगर एब्सोल्यूट टेम्परेचर तो, तो केल्विन लिखेंगे लिखेंगे। अगर कहीं टेम्परेचर डिफरेंस है, यूनिट देना चाहते हैं आप, तो यूनिट केल्विन भी दी जा सकती है, दोनों चीज़ें सही हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ इसकी डायमेंशन लिखिए, तो ज़रा डायमेंशन बनाओ, अब लिख ही रहे हो तो सबको लिख ही डालो। इसकी डायमेंशन बनाइए, डायमेंशन ऑफ की temperature degree centigrade kelvin theta से इंडिकेट करते थे। टेम्परेचर का यूनिट केल्विन था, उसका इंडिकेशन थीटा था। हाँ, M L T inverse three theta inverse one, जरा बुक में देख लेते यही आएगा। एम एल टी इनवर्स, अरे वाह सही है, नहीं अरे वाह इसलिए कहा ठीक है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, अब लिखिए rate of flow of heat. मैं फॉर्मूला लिखा रहा हूं केवल क्योंकि इसका इस्तेमाल हम करने जा रहे हैं कहीं और। Rate of flow of heat, rate of flow of heat, rate of flow of heat को हम इंडिकेट करते हैं एच से, एच। तो एच इज इक्वल टू, नाम से लग रहा है Q upon T, heat per second, कि पर सेकेंड कितनी हीट आप ट्रांसफर कर रहे हैं, दे रहे हैं। तो आप जो क्यू लिखा है ना उसको टी से डिवाइड कर दो तो क्या आ जाएगा, फॉर्मूला बनेगा K A theta one minus theta two upon L. तो ये rate of flow of heat का फॉर्मूला है। अब लिखिए थर्मल रेजिस्टेंस, थर्मल रेजिस्टेंस कुछ ये अलग अलग डेफिनेशन हैं एक तरीके से, तो डेफिनेशन बनाई जा रही है। थर्मल रेजिस्टेंस, थर्मल रेजिस्टेंस, अगर मैं कहूँ भाई रेजिस्टेंस क्या होता है, सिंपल डेफिनेशन की मैं बात करूँ कि रेजिस्टेंस किस बला का नाम है, तो आप कहेंगे किसी भी चीज़ के मूवमेंट में अगर कोई ऑब्स्टिकल आता है, कोई रुकावट उत्पन्न कर दे, तो उसको रेजिस्टेंस कहते हैं। जब हमने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ी तो भाई इलेक्ट्रिसिटी में इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन मूव करने में कुछ रुकावट उत्पन्न हुई, हमने उसका नाम दे दिया इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस। उसी प्रकार से हीट जब फ्लो होती है तो हीट फ्लो होने में कहीं ना कहीं कुछ रुकावट उत्पन्न होती है, तो वो थर्मल रेजिस्टेंस है। ये तो Physics की डेफिनेशन हुई, फिजिकल डेफिनेशन। जरा मैथमेटिकल डेफिनेशन बनाते हैं इसकी, एक तो होता रटते हैं, एक होता बनाते हैं। देखिए अगर मैं आपसे इलेक्ट्रिक का रेजिस्टेंस पूछूं तो V अपान आई होता है, R is equal to V upon I. Inter में आप बहुत डीपली इसको पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल तो V अपान आई होता है। अच्छा, V क्या होता है?
नहीं नहीं, मैं फार्मूला नहीं पूछ रहा हूँ, वी क्या है? पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि जो करंट होती है वो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से फ्लो होती है। तो हीट किसकी वजह से फ्लो होती है? टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से। तो यानी कि आप कह सकते हैं कि जो रेजिस्टेंस आर होगा वो ऊपर आएगा टेम्परेचर डिफरेंस, कह सकता हूं मैं। अच्छा, आई क्या है? क्या है ये? Rate of flow of charge, तो यहां आएगा rate of flow of heat. तो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या मिल गया कि the ratio of the temperature difference to the rate of flow of heat in any body is known as a thermal resistance of the material of that body, कह सकते हैं। अब एच की वैल्यू रख दो उठा करके, तो आएगा theta one minus theta two, और एच आप निकाल चुके हैं यहां पर, तो K A theta one minus theta two और अपान एल ऊपर जाएगा, ये थीटा वन कट जाएगा, तो आर इज इक्वल टू आएगा एल अपान के ए। तो ये आपका थर्मल रेजिस्टेंस हो गया ऑफ एनी बॉडी। भाई जैसे लकड़ी है, लकड़ी का एक एंड आप गर्म करिए तो एक्चुअली आप उसको गर्म क्यों कर रहे हैं? आप उस एंड को कह रहे हैं कि हीट मेरे तक ट्रांसफ़र करिए, वो नहीं ट्रांसफ़र करती है। आप और गर्म करते हैं उसको, वो भी नहीं ट्रांसफ़र करती है। वो गर्म होकर के लकड़ी से राख बन जाती है, लेकिन बंदी वो ट्रांसफ़र नहीं करती, हीट को नहीं करेंगे ट्रांसफ़र। क्यों? क्योंकि उसका थर्मल रेजिस्टेंस इतना ज़्यादा है कि उसमें हीट फ्लो नहीं होती है। अब वो एक अलग की बात है कि radiation के ज़रिए हीट हमको मिलती है। तो आप कहीं लकड़ी या कोयला जलाते हैं तो क्या होता है, radiation के ज़रिए हमको हीट मिलती है, वो Conduction के जरिए ट्रांसफ़र नहीं करती है, यानी उसका थर्मल रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है, इसलिए वो ट्रांसफ़र नहीं करती। ठीक है।